लो फ्रेंड्स वेलकम तो माई न्यू वीडियो तो फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे केनेडा के विजिट वीजे के लिए जो डाकुमेंट रिकार्ड है इनके बारे में और अगर आप केनेडा का विजिट वीजा अपलाई करना चाहते हैं तो आपके पास कौन से अन्यूसमेंट की है आपका विजिट वीजा वर्क नमें Europe हो सकता है उसके बात और लोगों का इंटरेस्ट गया राएं और विजिट वीजे की तरफ तो आज हम बात करेंगे चिनेडा विजिट वीजे के डाक्यूमेंट के बारे में तो फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो फ्रेंड्स केनेडा के विजट वीज़े के लिए आपके पास पासपोर्ट चाहिए जिसकी वेलेडिटिग कम से कम पांच साल फाइव एयर होनी चाहिए क्योंकि जितने साल का पासपोर्ट होगा उतने साल का आपका वीजा लगेगा इसके बाद आपको ट्रेवल इस्ट्री चाहिए एन एसी कार्ड की कापी चाहिए पासपोर्ट साइज दो फोटो चाहिए वाइट बेक गराउन FRC NTS चेंबर सर्टिफिकेट अगर आप कहीं पे जोब करते हैं जहां पे आप जोब करते हैं उसका NOC और लास्ट टू इयर की टेक्स फाइल के बाद आपको चार मन्त की बेंक स्टेडमेंट चाहिए और बेंक का लेटर और अगर आपके पास कोई प्रापटी है तो उसकी इंगलिस ट्रांसलेशन और फैमिली साटिफिकेट अगर ये सारे डाकुमेंट्स आपके पास हैं तो आप केनेडा के विजिट वीजे के लिए अपलाइ कर सकते हैं केनेडा के विजिट वीजे के लिए आप ओनलाइन अपलाइ करेंगे और इसकी फीज 100 केनेडियन डालर है फ्रेंट्स आज का वीडियो इतना ही था मिलते हैं अगली वीडियो में जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो क्योंकि इस वीडियो पे हमें एक हजार सब्सक्राइबर चाहिए